हलो दोस्तों मैं हूं इजाज और आप देख रहे हैं यूटूब चैनल इजू की लाइफ हमारे गाउं के डेरी फारम जो मुन्ना खान साहब हैं यह जो सामने खड़े हैं इन्होंने काउ खरीदे हैं तो चलिए कहां से लाए और जानते हैं और कितने कापिशुटी है इसकी देखते हैं सर कितने में लाई यह काउ अच्छा कितनी कितनी ब्यान की है यह दो दात तोड़ी है दो दात के बाद दूसरा लगा हुआ है क्या दूद रहेगा सर आपका अनुमान क्या सोच कर लाइसको 70,000 में 20 लिटर आपके पास करेगी इसका बच्चा मेल है यह मेल है आपको अंदाज है कि यह लगभग 20 लिटर दूसर जब यह आप 2-3 टैम दूए और उसके बाद मिल्क रिकॉर्ड कराईएगा और यह अभी कितने दिन की बच्चा होगी यह बच्चा लगभग हफ्ता सप्ता दिन का अभी आपके यह नया आया तो क्लाइमेट चेंज हुआ है इसका जगा चेंज होने से भी प्रॉब्लम होता जगा में आप इसको अंदाजा लगाएं कि 20 लिटर तक यह दूद इसका नसल का कैपेसिटी देख करके इस नसल की जानवर यह लगना को इतना दूद करती है अधी हेफ क्रोस में है न सरिया तो क्यों चीटी बढ़ेगा तो क्यों चीटी बढ़ेगा कभी आज हीं आज आए ना अवी एक टाम भी दूए नहीं आपको अभी दूए नहीं नहीं दूने के बाद तो सर आप मैं रिक्वेस्ट है कि दूइन चार दिन बाद आप इसका मिल्क रिकॉर्ड करवाईए ताके हमारे भीवर्स को पता चले कि सेवंटी थाउजन में खरीदे तो कितनी लिटर दूद वाली मिल जाती है आप तो नसल देखकर लिया है दूद तो थोड़ा बहुत कम जादा हो सकता फर्स्ट बियान है आगला बियान में और बढ़ जाएगी है ना सर अगली तब पूरे तरह से जवान हो जाएगी ना जी बढ़ जाएगा ठीक है सर थैंक्यू तो दोस्तों यह काउ कैसी लगी आप कॉमेंट में जरूर बता है अगर अच्छी वीडियो लगी तो लाइक और शेयर करना ना भूले और मेरे चैनल पर जो फर्स्ट टाइम आया है वो सब्सक्राइब करें थैंक्स पर वाच्छे